बिसमिल्ला रख्मान ररहीम, अस्सलाम वालेक्रम, सौधी अरफ से लाइफ हूं जी आपके साथ मैं आपको दे दूँगा आज की एक अपडेट आपडेट यह है कि आप पत्वा है पाकिस्तान और इंडिया की सौधी रेविया की इंटरनेशनल फ्लाइट्स बंद है आप भाई मुझे क्या तमाम तर यूट्यूब चैनल वालों को टिक टॉक वालों को धड़ा धड़ किमिट कर रहे हैं कि भाई पाकिस्तान से इंडिया से सौधी रेविया की फ्लाइट कब खुलेंगी तो इसके मतलब एक नया फ्राड भी चल रहा है कुछ मेरे भाई इस फ्राड के भाई जुम्रे में भी आ चुके हैं अपनी रकम लुटवा भी चुके हैं एक भाई ने मुझे किमिट किया था कि भाई मेरे को कुछ बंदा ऐसा बोर रहा है तो यह का सच है यह जूट है इतने पैसे भी मुझसे मांग रहा है कि मैं उसको इस पैसे दे दूँ या ना दूँ तो मैंने उसको बोला था कि भाई इसके उपर मैं एक विडियो बना दूँगा आपके लिए भी और तमाम तर मेरे वो भाई जो पाकिस्तन या इंडिया से साओधी रिबिया में आने के लिए जिनको बहुत ज़्यादा जल्दी है उनके लिए कि भाई आप किसी भी ऐसे तरीके के थरू अपनी रकम मजीद जाया मत कीजिए गा पहले ही आपका वीज़ा जो है जाया होने के तो बात नी करूंगा माले लेकिन भाई हो सकता है कि अगर आपके छुटी वगारा काम है तो आपका वीज़ा भी जाया हो सकता है जैसे के पहले हो चुका है बात कर लेते हैं जी इस फ्राड के मतलब इसके जुम्रे में वो बंदे आ रखे हैं जो के आमल हज़रात हैं या साइख खास वगएरा हज़रात है या वो बंदे हैं जी जो बाई साओधी रेबिया में मेहनत मज़़ूरी करते हैं मेरी तरह मैं खुन भी कोई ऐसा काम नहीं करते हैं मेहनत मज़़ूरी करते हैं पाकिस्तान से रखम अकठी करते हैं सौधी रेबिया आते हैं अपनी बीव बच्चों के लिए रोज़ी रोटी कमाने के लिए इसके जुमरे में वो क्यों आ रखे हैं क्योंकि भाई उनको पता है सौधी रेबिया में जाएंगे कमाएंगे तो खाएंगे वो तमाम तरह फराद जो भाई डाक्रणी का शुबे में आते हैं यह बड़ी पोस्टो on पर मुकीम है सौदी रेबिया में वो इसके जुम्रे में नहीं आते हैं वो क्यूं है आते हैं वे डटेर अब साथ शेयर कर देता हूँ फराड का चाहता है बहुत से बंदों को भाई अभी जल्दी है सौधी रेबिया की आप भाई बहुत से वीडियो देख रखे हैं और हकीकत बात है मैंने एक 15 मिंट की वीडियो देखी है इसके उपर मेरे खाने में एक बात समझे नहीं है यह उस वीडियो की यूट्यूब के उपर क्या बोर रहा था कि सौधी रेबिया से आप जाएं बहरीन बहरीन से फिर जाएं आप सौधी रेबिया अचा इसके मुतलक तो एक डटेल से अलादा से वीडियो मैं आप भाई उक साथ शेयर कर दूँगा इस मौजू के उपर क्या आपको बहरीन आना चाहिए अगर आना चाहिए तो वहां की क्या सौधी रेबिया की क्या सौधी रेबिया की क्या सौधी हाल है बात कर लेते हैं इस फ्राड के मुतलक बंदे जब ये न्यूस सुनते हैं तो उसके बाद धोर लगाते हैं मैसेज करते हैं क्मिन्ट करते हैं राप्ता करते हैं कि भाई मेरे को जाना है इस तरीके से तो वो बंदा आगे से आपको बोल देता जी हाँ मैं आपका बाई बहरीन के वीज़ा लगवा दूँगा आपको स्के वाली टिकल लेकर दूँगा बहरीन की जहांबर आपको 14 दिन के लिए कंटीना वगयरा करना होगा जो के बहरीन के कनून के मताबका जी उसके बाद आप बहरीन से बाइज़त तरीके से फ्लाइड लेकर या जमीनी रस्ते से जो के दमाम के थरू बाई इंटर होता है बहरीन से उसके थरू आप सौदी लेविया में दाखल हो सकते हैं और जाएं अपने रियाल कमाएं मौज मारें आप फ्लाइटे जाहें छ तिकर लेना फिर बहरीन से सौदी लेविया में आना इस पर गालबन गालबन त людей से फंच लाख रियाल सारी तीन से पांच से आएं भाइ वह बंदे अभी भी आ सकते हैं पाकर सब्द हैं यह वो जहाँ पर जो सौधन औरते हैं उनके खामत वगरा हैं उनके साथ उनका अमला है वो तो डेक्ट भी आ सकते हैं और अगर बहरीन से कुझा आता है तो भाई वो बंदा आता होगा मेरे साथ जिसके पास फनी माइना है यानि किसी चीज़ का भाई वो टेकनिशन है वो इंज सौधी रेविय में जो हम महरत मुझदूरी करते हम को बहरीन के रास्ते ये सौधी रेविय में दाहर नहीं होने देंगे आप किसी के भी बातों में मत हैं मजीद अपने बाई 2-3-4 लाग पिर बोड़ रहे हो पैसे मत जाया कीजिए कुछ दिन इंतजार कीजिए इंशालल ताला सौधी रिविया अपनी इंटरनेशनल फ्लाइट जरूर खोलेगा पाकिस्तान के लिए इंडिया के लिए तमाम तर बीस मुमालक के लिए खोल देगा और बहुत से सवालात की ये भी जा रहे हैं जवादात को वजारते दाहरी है कि मैं जीचे कमेंट पढ़ता हूँ व वहाँ से आप नहीं आ सकते हैं वहाँ से वही बनत आएगा जिसके साथी नीपिक ज्रूरत होगी आप जैसे और मेरे जैसे को भाई वहाँ से भी इंटर नहीं होने जाएगा अपने पैसे मत परबाद कीजेगा वेट करें करें इंटरनेशन फ्लाइटS का इसके मतलब कोई और इंफर्मेशन होगी तो भी आप में साथ शेयर करता रहूंगा तब तक के लिए अल्ला आफ़ जी